सब्सक्राइब करें हमारे बेस्ट फार्मर यूट्यूब चैनल को और घंटे के निशान को दबाइए वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे बेस्ट फार्मर यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों मैं हूं रविंद्र सिंह, आप देख रहे हैं बेस्ट फार्मर यूट्यूब चैनल। अगर दोस्तों आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबा ले तो नए वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे कि जब मुर्गी कुड़क में हो जाती है तो उसको अंडों पे किस तरीके से बिठाएँ। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आप वीडियो पे अंत तक बने रहिए। दोस्तों जब मुर्गी कुड़क में आ जाती है तो उसको अंडों पे बिठाने का अलग अलग तरीका है, आप किस तरीके बिठा सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको आज इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा कि मुर्गी को आसानी से आप कुड़क में आने के बाद अंडों पे बिठा सकते हैं और जिस तरीके से मैं बता रहा हूँ उस तरीके से आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों वीडियो में अंत तक बने रहिए और वीडियो को लाइक कर दे, कमेंट करें कि आपको वीडियो कैसा लगा। ठीक है दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हर किसान भाई तक ये वीडियो पहुंचे। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों देख लीजिए ये मैंने आठ दस अंडे ले रखे हैं। तो इस पर हमने डेट डाल दी है, जिस डेट के ये अंडे हैं उस डेट के हैं। इसमें कुछ अंडे एक जून के हैं, कुछ दो जून के, तीन जून के, ऐसे कुल मिलाकर के अभी आठ अंडे हैं और मैं इसमें बारह अंडे रखूँगा, तो चार अंडे मैं बाद में रखूँगा इसमें। ठीक है दोस्तों, देख लीजिए हमने सबसे पहले लिया है गाड़ी का पुराना टायर। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों हमने इस टायर को एडजस्ट कर दिया इसमें और आपको इसमें जगह बना लेनी है बीच में। ठीक है दोस्तों, देख लीजिए। दोस्तों हम इसके बाद इसमें लगाएंगे बोरी। ठीक है दोस्तों, इस बोरी को अंदर इसके डाल देंगे। ठीक है दोस्तों, इसमें आसानी से इस बोरी को डाल देनी है। जैसे इसमें हम अंडे रखेंगे तो उसमें अंडे रखने से पहले हमको इसमें बुरादा डालना है। मैं गेहूं का बुरादा डाल रहा हूं इसमें, आप कोई भी बुरादा डाल सकते हैं, लकड़ी का बुरादा, गेहूं का बुरादा। ठीक है, जो पशु के खाने वाला जो गेहूं का बुरादा होता है वो मैं इसमें डाल रहा हूं, जिससे कि गर्मी टेम्परेचर मेंटेन बना रहे। ठीक है दोस्तों, और अंडे हिले डुले नहीं ज़्यादा इसमें।
तो दोस्तों हमने इसमें इस गेहूं के बुरादे को सेट कर दिया है। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों हम अब इसमें मुर्गी के अंडे रखेंगे एक एक करके, धीरे धीरे रखना है, आपस में टकराए नहीं। ठीक है दोस्तों। और दोस्तों जब भी आप मुर्गी को अंडों पे बिठाइए तो तब आप उस मुर्गी को एकांत में अंडों पे लगाइए, जहाँ दूसरी मुर्गी मुर्गे का आना जाना ना हो। तो इससे क्या फ़ायदा है कि जब एकांत में मुर्गी होगी तो वो डिस्टर्ब नहीं होगी और बार बार अंडे से खड़ी नहीं होगी, तो अंडे सही से हैच हो पाएंगे, वरना सही से हैच नहीं हो पाएंगे। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों हमने इस खुड्डे में इस अकेली मुर्गी को ही अंडों पे बिठाया है, तो इसमें पानी दाने की हमने व्यवस्था कर दी है। ठीक है दोस्तों, देख लीजिए ये मुर्गी है जो कुड़क में आई हुई है अभी, देख सकते हैं आप, बहुत ही अच्छी खासी मुर्गी है, लंबी चौड़ी। तो दोस्तों ये अंडे भी खूब देती है, लगभग इसके 25 से 28 अंडे का एवरेज है एक महीने में लगातार। तो आप देख सकते हैं ये मुर्गी अभी पूरी तरीके से कुड़क में आ चुकी है। तो हम इसको अंडों पे बिठाने जा रहे हैं अभी। देख लीजिए ऑटोमेटिक इस अंडों पे बैठ जाएगी जाकर। वीडियो में अंत तक बने रहिए। ठीक है दोस्तों। दोस्तों देख लीजिए मुर्गी अंडों पे बैठ चुकी है, अभी अंडों को एडजस्ट कर रही है अपने नीचे। उम्मीद करता हूँ ये अंडे सारे हैच हो और सारे चूजे निकले। ठीक है दोस्तों, ये मुर्गी इन सारों अंडों को आसानी से हैच करेगी। देख लीजिए आप, इस पे एडजस्ट हो चुकी है मुर्गी। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हर एक किसान भाई तक ये वीडियो पहुँचे और मुर्गी को अंडों पे बिठाने का आसान तरीका जान पाए। अगर दोस्तों आप इस चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबा ले हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। ठीक है दोस्तों, जय जवान जय किसान।